हलो फ्रेंड्स क्या हाले आप सब काई हो बिल्कुल ठीक है खुश है और मज़े में हम भी अलम दिला बहुत अच्छे है तो मैं बना रही हूँ पोर्ट ग्रेवी जो चिकन की पोर्ट होती है उसकी क्रेवी बना रही है जो लोग जानते हैं वो समझ जाएंगे बहुत इंस्टन बन जाता है हम लोग के घर में बहुत पसंद करते हैं तो हम लोग के घर में आए दिन ये आता ही है तो मैं ने ओइल गरम कर ली थी और सोची की जैसे डारेक्ट हम वाइल करके मसाले में डालते हैं वो ना करके मैंने सोचा की डारेक्ट मसाला डालके पोर्ट डाल हम लोग नहीं रखते हैं आप अपने हिसाब से रखें तो यह देखी इस तरीके से मैंने कुछ नहीं करी हूँ और गरम करी हूँ उसमें खड़े गरम मसाले लकड़ी फूल जावित्री डोंडा इलाईची और जीरा वगेरा यह इतना ही रखी हूँ और उसके बाद तेज पत लकर यह दाली दौन इंगे बस इतना ही डालना है और कुछ भी नहीं में डालना है इसमें और इस तरहिके से यह बनके बहुँती रेडियो जाती है तो Marcel के और इसमें अभी डालूंगी लियुक्त आम है क्वेड़ने लगी ति और पिर जब मुझे मेलना तो फिर उसको कट तो इतने देर इसी वज़े से मुझे लग गई धनिया पाउडर डालने में और इसके अलावा जादा कुछ भी नहीं डालना है और थोड़ा सा गरम मसाला जो कि घर का पिसा हो चाहें बाहर का भी आप थोड़ा सा डाल दें खुजबू के लिए उसके बाद यह मैंने टमाटर प्यूरी भी डाल दी थी तो यह टमाटर मैंने इसलिए डाली हूँ मैं आप लोग को बता रही हूँ और क्योंकि टमाटर जब हम बड़ा बड़ा बड़े बड़े पीसेज में डालते है ना तो मूर में आता है बच्छों के और वो बहुत नाटा करते हैं ग्रेवी में तो ऑईल बबल बनके ऑईल छोड़ रहे हैं बहुत टेस्टी बनता है यह और नॉर्मली जो हम ग्रेवी बनाते हैं चिकन की वैसे ही बनता है और यह देखिए और मैं अब इसके बाद बताऊंगी कि इसमें पोर्ट डालना है और कुछ नहीं बहुत सिंपल रेस्पी बड़ ब बहुत अच्छे से पक जाती है और नॉर्मली बाहर भूंच के कड़ाई में पकाऊना बहुत टाइम लगता है तो यह मैंने पूरा पोर्ट डाल दी हूँ इस तरीके से यह देख रहा है अब इसमें मैंने पूरी पोर्ट डाल दी हूँ और उसके बाद इसको अच्छे से मतलब भूना है और फिर मैं इसको कूकर बंद कर दूँगी यह देखिए मैं इस तरीके से चमत चला रही हूँ क्योंकि सारा मसार अच्छे से मिक्स हो जाए और इसको हम बिल्कुल भूना जो रोश्टेड होता है ना वो भी बना सकते हो ग्रेवी वाला भी इसमें मैंने और मैंने धनिया पाउडर भी डाल दी थी बट वो उसमें नहीं दिखाया है कई बार होता है मैं पॉस करती हूँ और उसको ओन करना भूल जाती हूँ मैं और वीडियो रिकॉर्डिंग होती नहीं और मुझे लगता है चल रहा है चल रहा है यह देखिए यह रहे पोर्ट सारे इनको मैं बनाऊंगी इसी तरीके से मेरे हजबेंड लेके आ जाते हैं और ड्यूटी जाते हैं वहीं से जब डिटन आते हैं तो चिकन वगेरा और कोई भी चीजे इसी तरीके से लेके आ जाते हैं बहुत अच्छे से इतने मनदब ड्यूटी से आते हैं और पूरा सब से सी टी लगाएंगे और इसको पकाएंगे करीब दो-tीन सी टी अच्छे से पकLife क्योंकि यह ठोड़ी hard होती है उसके बाद मैं आप लोग को दिखाती हूँ जब यह पूरा अच्छे तरीके से पक जाएंगे फिर मैं आप को दिखाऊंगी और ये देखिए अब मैं सीटी डालके और ये मैं रख दूंगी अब ये देखिए पोर्ट बन चुकी है इसको मैंने बाउल में ट्रांसफर कर दिया है और देखिए कितने कितना प्यारा ये कस्मी लाल मिल्च का कमाल है जो की इतना प्यारा सुनेयरा सा और ये ग्रेवी बन के रेडी होगी और खाने में बहुत टेस्टी लगती तो नेक्स वीडियो फिर मुलाकात होगी दौा में यादर किया लाहाफीज